नमस्ते दोस्तों, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी ज़रा भी पसंद आती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं।
आज हम बनाएंगे सूखी वाली मटर की बहुत ही टेस्टी, बहुत ही इंस्टेंट बनने वाली ये रेसिपी। यकीन मानिए फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। बिना तेल के बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होगी, टेस्टी तो इतनी ज़्यादा होगी कि आपको मज़ा आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने मटर 250 ग्राम के करीब ली है। इसे मैंने रात में भिगो दिया था, ये अच्छे से सोख हो गई और दो से तीन बार इसे बढ़िया से धो लिया है। तो चलिए भाई, मटर को हमने धो लिया, इसमें एक आधे हरे दाने हो तो उन्हें ज़रूर से निकाल दीजिएगा। चलिए फटाफट से मैंने इसे धो लिया था ना, तो पानी एकदम साफ़ है, तो यही वाला पानी मैं इसमें डाल रही हूँ। अगर नहीं धोया हो तो दो से तीन बार बढ़िया से धो लीजिएगा, क्योंकि रात भर की थोड़ी बहुत स्मेल इसमें आ जाती है ना, तो इसे धोना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए प्रेशर कुकर में मैं इस तरीके से डाल दूँगी। फ्रेंड्स, पानी की मात्रा ध्यान से समझ लीजिएगा। पानी मैंने मटर के थोड़ा ही ऊपर रखा है, इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा। पानी की क्वांटिटी ज़्यादा मत डालिएगा, वरना जो हमारे मटर है ना गल जाएंगे और पानी मैसी से हो जाएंगे, बिल्कुल अच्छे नहीं लगेंगे। तो थोड़ा सा पानी बस मटर के ऊपर हो इतना ही रखिएगा। चलिए यहाँ पे मैंने छोटे साइज़ के चार आलू लिए हैं, अच्छे से वॉश कर लीजिएगा फिर आप डालिएगा। अगर ज़्यादा गंदे आलू हो तो आप छील करके भी डाल सकते हैं। चलिए फटाफट से थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। तो नमक अभी थोड़ा ही डालिएगा, क्योंकि आगे रेसिपी में हमें नमक का यूज़ करना है। चलिए अब इसको हम कवर कर देंगे और इसको चढ़ा देंगे गैस पे, और इसको हमें एक सीटी हाई फ्लेम पे लगवानी है, दो सीटी लो टू मीडियम फ्लेम पे लगा लेंगे। इतने में ही मटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। तो चलिए मटर में अच्छे से सीटी आ गई थी, प्रेशर अपने आप हमने रिलीज़ होने दिया है। अब हम इसे खोलेंगे। वाओ, तो आप देख सकती हैं मटर अच्छे से हमारी उबल करके तैयार हैं, आलू भी अच्छे से पक गए हैं। फ्रेंड्स, ये इंडिकेशन होता है कि मटर जब अच्छे से पक जाती है तो उसके छिलके निकलने लगते हैं इस तरीके से। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आलूओं को निकाल लेंगे। तो आप आलू देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। तो चलिए फटाफट से आलू को हम निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आलू मैंने इसलिए डाले हैं ना क्योंकि इस रेसिपी में हमें आलू का यूज़ करना है। तो चलिए यहाँ पे मैंने चार आलू लिए हैं, दो तीन आलू मैं डालूंगी, एक आध एक आधा आलू अगर बच भी जाएगा तो कोई भी दिक्कत नहीं है, आप डाल सकते हैं।
चलिए फटाफट से यहाँ पे मैंने आलूओं को निकाल लिया है, इन्हें हम छील करके तैयार कर लेंगे। चलिए फटाफट से आलूओं को छील लेते हैं और यहाँ पे जो हमारी मटर है मैं आपको दिखा देती हूँ, अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। लेकिन मटर हमारा साबुत दाना दिखना चाहिए, बस इस बात का ध्यान रखिएगा। एकदम रबड़ी जैसी मटर होगी ना तो भी ये रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। तो एक सीटी हाई फ्लेम पे लगाइए, दो सीटी लो टू मीडियम फ्लेम पे, इतने में ही मटर बढ़िया से पक जाएगी। तो देखिए मटर अच्छे से खड़ी है लेकिन गली एकदम परफेक्टली है। तो ये देखिए फ्रेंड्स अच्छे से मैश हो रही है। तो चलिए मटर तो हमारी अच्छे से बॉयल हो गई। अब हम इसे कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे, इसके बाद हम इसका आगे यूज़ करेंगे। तो चलिए यहाँ पे मैंने ले लिया है एक मिक्सिंग बाउल और मटर अच्छे से ठंडी हो गई है और पहले से ये थिक भी हो गई है। थोड़ा बहुत जो इसमें पानी था ना वो भी इसमें से बिल्कुल गायब हो गया, यानी मटर ने अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है और मटर एकदम आप देख सकते हैं सूखी सी लग रही है। फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी ये रेसिपी बनती है, बिना तेल के बनती है, आपको मज़ा आ जाएगा एक बार आप बना करके तो इस तरीके से ज़रूर देखिए। तो चलिए भाई मटर हमने इस तरीके से निकाल ली है सारी। अब यहाँ पे एक चम्मच भर के मैं रेड चिली पाउडर डाल दूँगी। अब थोड़ा सा मैंने यहाँ पे भुने जीरा का पाउडर डाल दिया, लगभग आधा छोटा चम्मच के करीब। भुने जीरे का पाउडर ना हो तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं। चलिए फटाफट से यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डाल दिया है आमचूर का पाउडर। अब यहाँ पे एक चम्मच भर के मैंने लिया है चाट मसाला। फ्रेंड्स, चाट मसाला आप कोई भी ब्रांड का ले सकती हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो इन सभी मसालों को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि हमने बेसिक सिंपल मसाले ही डाले हैं जो सभी को घर में आसानी से मिल सके। चलिए भाई, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा और एकदम जैसी चटपटी तीखी चाट बनती है ना, बस उस तरीके से बनाएँगे। चलिए भाई, यहाँ पे मैंने काला नमक डाला है। काला नमक अच्छे से ज़रूर डाल दीजिएगा, इसी से आएगा बिल्कुल चाट वाला फ्लेवर और डाइजेशन में भी ये बहुत ही अच्छा काम करता है। चलिए भाई, थोड़ी सी मैंने हींग ज़रूर ऐड की है, आप यहाँ पे हींग ज़रूर ऐड कीजिएगा, टेस्ट भी अच्छा आएगा। और मटर होती है ना तो थोड़ी सी हींग ज़रूर डाल लीजिएगा, उसमें ज़रूर डाली जाती है। चलिए फटाफट से यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है, तो नमक आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा, अगर काला नमक सफिशिएंट हो तो आप काला ही डालिएगा। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सफ़ेद नमक ऐड किया है। चलिए दो से तीन हरी मिर्च डालेंगे। यहाँ पे मैंने छोटे साइज़ के प्याज को इस तरीके से कट कर लिया था, तो यहाँ पे मैंने प्याज भी ऐड कर दिया है। चलिए फटाफट से टमाटर भी यहाँ पे हम ऐड कर देंगे। तो दो टमाटर मैंने लिए थे, इनके बीजों को निकाल करके टमाटरों को इस तरीके से कट कर लिया है। चलिए अब टमाटर भी हम यहाँ पे डाल देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दो से तीन आलू को अच्छे से जो है छील करके इस तरीके से थोड़ा मोटा मोटा ही रखा है, क्योंकि इस तरीके से खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। चलिए अब यहाँ पे बहुत ही ज़रूरी स्टेप जो कि है अदरक। फ्रेंड्स, थोड़ी सी अदरक ग्रेट करके डाल देंगे ना आपको मज़ा आ जाएगा। बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड्स, मज़ा आ जाएगा। एक बार आप इस तरीके से बनाएँगे ना तो आपको बहुत ही ज़्यादा ये पसंद आएगी और आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब यहाँ पे मैंने हरा धनिया डाल दिया है, क्योंकि हरा धनिया तो भाई खाने में भी टेस्टी लगता है, साथ में इसकी लुकिंग भी काफ़ी अच्छी आती है। आधा नींबू ले लिया है, इसके बीजों को निकाल देंगे और यहाँ पे हमने आधा नींबू इस तरीके से इस पर जो है निचोड़ देंगे। फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा ये नींबू था, इसमें काफ़ी सारा रस था। अगर आपका नींबू छोटा हो तो आप पूरा एक नींबू भी यहाँ पे निचोड़ सकते हैं। तो चलिए फटाफट से हम इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो फ्रेंड्स बाउल मैंने छोटा ले लिया है, मटर की क्वांटिटी ज़्यादा है तो मैं हल्के हाथों से मिक्स कर रही हूँ ताकि ये नीचे गिरे नहीं। तो चलिए भाई सभी चीज़ों को हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स, क्योंकि बहुत ही बढ़िया जो हमने इसमें फ्लेवर डाले हैं ना मसालों के, बहुत ही बेसिक और सिंपल डाले हैं, लेकिन टेस्ट इतना गजब का आएगा ना कि आपको खुद जब खाएंगे ना तो मज़ा आने वाला है। तो चलिए लीजिए हमारी चाट मटर वाली बन करके बिल्कुल तैयार है। फ्रेंड्स दिल्ली में इस चाट को कुलचे के साथ सर्व किया जाता है, लेकिन आज मैंने कुलचे नहीं बनाए हैं। अगर आपको जो है कुलचे और मटर वाला जो वीडियो देखना है ना तो मेरे चैनल पे पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। लेकिन आज मैंने इस तरीके से सिंपल बनाया है, क्योंकि ऐसे ही सूखी मटर खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। बिना तेल के बनाया तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। टेस्ट तो इतना गजब का है ना फ्रेंड्स कि आप खुद खाएंगे ना तो बहुत ही मज़ा आएगा। क्योंकि फ्रेंड्स गर्मियों में ना थोड़ा सा तेल और मसाला अवॉइड करिए। इस तरीके से छोटी मोटी भूख होना तो इस तरीके से सिंपल तरीके से बनाइए, थोड़े से मसाले इसमें डालिए, फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। यकीन मानिए फ्रेंड्स अमेजिंग टेस्ट लगेगा और बहुत ही बढ़िया लगने वाला है। फ्रेंड्स एक मैं बात और बता दूं, कुलचे अगर आप खाना चाहते हैं ना तो आप इसके साथ में कुलचे भी खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है। रेडीमेड कुलचे आते हैं ना, आप ले सकते हैं और घी लगा के या बटर लगा के उसे गरम कर लीजिए, उसके साथ बहुत ही बढ़िया। फ्रेंड्स वैसे ये जो मटर होते हैं ना, matar wale chole, ये कुलचे के साथ ही खाए जाते हैं। चलिए आज तो मैंने कुलचे नहीं बनाए, ऐसे ही मैं इसे एंजॉय करूँगी। बहुत ही टेस्टी फ्रेंड्स ये matar wale kulche बने हुए हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी मेहनत, मेरी रेसिपी ज़रा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स मुझे लाइक, शेयर और फॉलो ज़रूर कीजिएगा। फेसबुक पेज से देख रहे हैं तो भी मुझे फॉलो ज़रूर कीजिए, इंस्टाग्राम से देख रहे हैं तो भी मुझे फॉलो ज़रूर कीजिए। तो लीजिए भाई ये चटपटी तीखी चटाकेदार मटर चाट बन कर के बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर बनाइए, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, बिना तेल के बनाया है तो हेल्दी भी ये बहुत ही ज़्यादा है। तो फ्रेंड्स, I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर मेहनत पसंद आई हो तो जाते जाते एक लाइक और सब्सक्राइब जाइएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।